Hello everyone, welcome to my channel let us be professional. आपका हमारे चैनल पे हार्दिक स्वागत है। तो जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपसे प्रॉमिस किया था कि अगली वीडियो हमारी किस टॉपिक पे होने वाली है, तो आज उसी के बेसिस पे हमारी वीडियो आ चुकी है। बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर अभी भी आप ए और एन के बीच में कंफ्यूज रहते हैं, अगर अभी भी आप नहीं ये डिसाइड कर पाते कि कब हमें ए लगाना है और कब एन लगाना है, तो आज इस छोटी सी वीडियो एक लाइन का सेंटेंस आपके ये पूरी क्लियरिटी दे देगा ये वीडियो। तो today we are discuss about difference between a and an. कल मैंने बताया हुआ था, आज की वीडियो हमारी उसी टॉपिक पे होने वाली है कि किन वर्ड्स के पहले हम ए लगाएंगे और किन वर्ड्स के पहले एन लगाएंगे। तो नॉर्मली जो होता है, जो कैजुअलिटी में होता है, हम एन कब लगाते हैं हम देखते हैं अगर वॉल्स, जिसे हम वॉवेल्स कहते हैं, ए ई आई ओ यू, ये फाइव वॉवेल्स हमारे होते हैं। अगर इनके पहले हम हमेशा एन लगा देते हैं। अगर कोई भी वर्ड इन पांच वर्ड से स्टार्ट हुआ है तो हम एन लगा देते हैं। और क्या होता है, इसके अलावा हमारे जितने भी वर्ड्स होते हैं ट्वेंटी वन वर्ड्स, इसके अलावा जो भी होते हैं उसके पहले हम ए लगा देते हैं। ये तो कॉमन सी बात है, हम लगाते ही लगाते हैं। लेकिन अब एक कंडीशन आपको बताते हैं, फिर आप बताइए क्या ये सही है। अच्छा, एग्जांपल बताते हैं, जैसे वॉवेल्स के लिए एन एलिफेंट, because ई से स्टार्ट है, है ना, जो कि वॉवेल्स है। एन लगा देंगे एरोप्लेन के पहले क्योंकि ए से स्टार्ट है, आल्सो वॉवेल्स है। अम्ब्रेला लगा, अम्ब्रेला के पहले हम एन लगा देंगे, ये भी करेक्ट है क्योंकि ये जो हमारा वॉवेल्स है। चलिए आइसक्रीम खा लीजिए, आइसक्रीम के पहले हम एन लगाएं क्योंकि आई से स्टार्ट है और आई भी हमारा वॉवेल्स है। एक बचा है उल्लू, ऑउल, इसके पहले भी हम एन लगाएंगे। अच्छा ठीक है, ये हो गया ए और एन का। एन का देख लीजिए, अब ये हो गया elephant, aeroplane, umbrella, ice cream and owl, ये आपके हो गए। अब आइए हमारे ए के, तो ए से जितने भी वर्ड बचते हैं सबके पहले हम ए लगाते ही हैं। फॉर एग्जांपल के लिए a ball, a car, a dog, a cycle, a school, a virus, a lotus, बहुत सारी चीज़ें। अब इसके बाद क्या आता है, छोटा सा पॉइंट अब डाइवर्ट कर देगा आपको। यूनिफॉर्म you से स्टार्ट है, एक वॉवेल्स है, एंड you for umbrella, छतरी, ये भी यू से स्टार्ट है, ये भी वॉवेल्स है, दोनों स्टार्टिंग है यू से। लेकिन अब आप अभी तक जो लगाते हैं यूनिफॉर्म के लिए ए लगाते हैं, अम्ब्रेला के लिए An लगाते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? यानी we use at before umbrella an, umbrella के पहले हम An लगाते हैं एंड यूनिफॉर्म के पहले ए लगाते हैं। ऐसा क्यों होता है? यही जो आपका क्यों है यही आपको आंसर तक पहुंचाएगा। ऐसा क्यों? तो it's not a rocket science, कोई बहुत बड़ी लॉजिक इसमें नहीं है, बस छोटा सा है। ध्यान से देखिएगा, पूरा का पूरा कंक्लूजन इसी एक लाइन में है। English grammar is running and using vowels and consonant are the basis of pronunciation, not a way of writing word. यानी english grammar जो होती है ये हमारे, अ, वर्क करती है, वॉवेल्स एंड कॉन्सोनेंट को यूज़ करने का जो तरीका है वो हमारे प्रोनाउंसिएशन के बेस पे चलती है, ना कि रिटर्न के बेस पे कि कौन सा वर्ड किस वर्ड से लिखा गया है। इस वर्ड को हम केयर नहीं करते, हम सिर्फ ये देखते हैं कि उस वर्ड का प्रोनाउंसिएशन किस हमारे वॉवेल से हो रहा है या कॉन्सोनेंट से हो रहा है। अच्छा, इसके लिए भी पहले इतना समझिए, जो english grammar हमारे वर्ड के बेसिस पे नहीं चलता, वो प्रोनाउंसिएशन के बेसिस पे चलता है। यानी अगर उसका प्रोनाउंसिएशन हमारे प्रोनाउंसिएशन आपका दूसरा है, it means example के लिए भाई अम्ब्रेला एंड यूनिफॉर्म आया था। अब अम्ब्रेला, अम्ब्रेला के पहले ही An इसलिए लग रहा है क्योंकि अब देखिए आ से अह तक अगर आपके वर्ड हैं, यानी अगर उसका प्रोनाउंसिएशन आ से लेकर हिंदी वर्ड के अ से अह तक, जिसे हम स्वर कहते हैं, अगर इनमें से किसी वर्ड्स के साथ हो रहा है इंग्लिश का प्रोनाउंसिएशन, तो उसके पहले डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट कोई डाउट नहीं An ही लगेगा। एंड वहीं पे जो हमारे कॉन्सोनेंट हैं, यानी ए ई आई ओ यू के अलावा अगर कोई वर्ड हैं या ऐसे वर्ड जिनका प्रोनाउंसिएशन क से लेकर के ज्ञा, हिंदी के जिसे व्यंजन कहते हैं, प्रोनाउंसिएशन का से ज्ञा तक के किसी भी वर्ड्स के साथ हो रहा है, तो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट हम ए वर्ड यूज़ करेंगे ही करेंगे, नो डाउट। एग्जाम्पल के लिए देख लीजिए, अगर you for umbrella, अ, आ हमारा क्या है, हिंदी का स्वर है, तो इसलिए हम An लगाएंगे। एप्पल, ए, ए हमारा क्या है, हिंदी का स्वर है, हम An लगाएंगे। एलिफेंट, ए, ए हमारा हिंदी का स्वर है, An लगेगा। अब देखिए, लेकिन अम्ब्रेला you से स्टार्ट हो रहा है, तो यू के अकॉर्डिंग देखा जाए तो होता तो वॉवेल्स है, लेकिन प्रोनाउंसिएशन हम क्या कर रहे हैं, स्वर में कर रहे हैं। तो आप स्वर ध्यान दीजिए, जिस वर्ड का प्रोनाउंसिएशन हमारे हिंदी के स्वर के बेस पे चलेगा उसके पहले हम An लगाएंगे। और आर स्पेलिंग होती एच ओ यू आर, जिसे घंटा कहते हैं, प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, जबकि एच है जो कि ए ई आई ओ यानी इंग्लिश के जो आपके वॉवेल्स होते हैं इनमें से कोई वर्ड नहीं, लेकिन इसके पहले भी An लगता है, आपने अभी तक यूज़ भी किया होगा, लेकिन क्यों होता है ये शायद कंफ्यूज रहे होंगे, लेकिन अब नहीं रहिएगा। तो रीज़न यही है क्योंकि ये वर्ड जो है हमारा इसका प्रोनाउंसिएशन अ, अ से स्टार्ट होते हैं, आवर इसे कहते हैं, नॉट हावर, हावर नहीं कहते, it's a pronunciation is hour. तो आवर कहते हैं, आ हमारा क्या है, हिंदी का स्वर है, इसलिए इसके पहले हमेशा डेफिनेटली An लगेगा ही लगेगा। अच्छा, अब इंग्लिश के जो वर्ड्स होते हैं जैसे हमारा यू यानी वॉवेल्स होते हैं, उसके पहले क्यों नहीं लगता है? अब देखिए कुछ वर्ड्स मैं यहाँ आपके लिए लेके आया हूँ, जैसे आपका है यूरिया, अ यूरिया, यू या, या वर्ड आ रहा है ना, या वर्ड आपका क्या है, हिंदी का व्यंजन है, इसलिए यहाँ पे क्या लगेगा, अ। यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म यू या, या वर्ड से स्टार्टिंग हो रही, जबकि हमारा वॉवेल्स है, लेकिन यहाँ पे An ना लग के डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट अ लगेगा या ए आप कह सकते हैं। यूनिवर्सल, तो अ वर्ड लगेगा जो कि यूनिवर्सल है, यू या वर्ड से स्टार्ट हो रहा है जो कि हमारा व्यंजन में जा रहा है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो क्ल-, अ, समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो ये छोटी सी वीडियो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे ए और An के बीच में उन्हें भी ये चीज़ें पता हो सकें। Thank you for watching this video. मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day, bye bye.